ये देख रहे हैं आप एक भैंकर समस्या जो आप आज हर चोथे पांचवे आदमी को आपको दिखाई देता है हर वेक्ति के शरीर को आप देखें तो पिंडलियों के अंदर गांटे बन जाती हैं पिंडलिया सूज जाती हैं पिंडलियों में सूजन आ जाती हैं लेकि नसों के अंदर वेरिकोज वेंस जिसको बोलते हैं, नसों के अंदर जो हमारे वाल्व्स हैं, वो वाल्व खराब हो जाते हैं, हमारे ब्लड का सर्कुलेशन हो नहीं पाता, टांग सुन हो जाती हैं, और ये वेरिकोज वेंस आगे बढ़कर बहेंकर पीडा देती है, ज इसका कोई treatment नहीं modern medical sciences बिमारी को समझ नहीं पाया तो इस वेरिकोज वेन्स को पतंजली wellness में परंपुज्य स्वामी जी परंपुज्य आचेरे जी के मारक दर्शन में कैसे ठीक किया जाता है महर्शी चरक ने जोग ठेरपी के बारे में लीच ठेरपी के बारे में बताया है तो आज हम देखेंगे लीच ठेरपी कैसे लीच लगाई जाती है जिकर वेरिकोज वेन्स है कहां से आए हैं आप आसन सोल से आए हैं कितने सालों से आपको यह दिक्कत है बचपन से दिक्कत है तो अभी कितने स यहां पर आपको कितने दिन हो चुके हैं यह पांच दिन हुआ है तो पांच दिन में आपको कितना लाब महसुस हो रहा है कुछ कम है तो आपको क्या लगता है कि यहाँ पर जो ट्रीटमेंट चल रहा है उस ट्रीटमेंट से आपकी यह समस्य ठीक हो सकती है हाँ विश्वास है विश्वास हो गया आपको पांस दिन में यह आप देख रहे हैं जोग थेरेपी के लिए तयारी कर रहे हैं जोग थेरेपी में कुछ साउधानिया रखने भी बहुत जरूरी है देखे आजकल कुछ लोग आयुरवेद को बदनाम करने के लिए असाउधानी से जोग थेरेपी कर रहे हैं जिसकी भी जोग थेरेपी की जाती है उसके खून की उसका complete blood का profile लिया जाता है उसके अंदर platelets कितने हैं, HB कितना है उसके खून में ठका जमाने वाले तत्तों कितने हैं क्योंकि जब हम किसी को जोग लगाते हैं तो जोग लगाते वे, जोग जो खून चूसती है यदि खून में यदि किसी भी प्रकार से HB कम है या खून ठीक से काम नहीं कर रहा तो उसमें उस रोगी को इससे हानी हो सकती है और यहाँ पर पतंजली wellness में हर जोग को लगाते वे क्योंकि अगर कोई शरीर में बिमारी है तो जोग उस ब्लड को लेती है तो जोग के अंदर वो बिमारी हो सकती है इसलिए हर वेक्ति का hepatitis चेक किया जाता है HIV चेक किया जाता है आप भी कहीं जोग लगवाएं तो यह सावधानी जरूर रखें कि उसी संस्था से उसी वेक्ति से जोग लगवाएं जो ब्लड की जाच करता है यदि आप उसको छोड़ कर यदि सीधी किसी medical के किसी वेक्ति के पास रखी हुई जोग को सीधा अपने शरीर में लगवा लेंगे तो आपको भेंकर हानी हो सकती है उस जोग को यदि पहले किसी HIV के patient को लगा हुई हो सकती है तो HIV का virus उस जोग के अंदर हो सकता है जो आपके शरीर के अंदर जा सकता है इसलिए साउधानी बहुत जरूरी है पतंजली योगपीट में modern lab के साथ कड़े medical control के मापदंडों के साथ हर प्रकार का treatment किया जाता है यहाँ पर सारी चीजों के जो बहुत अच्छे वैग्यानिक यहाँ पर रहते है उन वैग्यानिकों के माद्धम से पूरी वैग्यानिक प्रक्रिया का पालन किया जाता है जो महरशी चरग शुषूत ने बताई है यह आप देख रहे हैं कि यह जोंक लगाई जा रही है यह जोंक भी विशेश प्रकार की जोंक होती है यह जोंक जैसे ही हम लगाते हैं तो यह जोंक क्योंकि दूसरे परजीवी है एक प्रकार से दूसरे के खून के उपर यह जीती है तो यह जोंक जैसे ही हम लगाते हैं इन वेंस के अंदर कि सबसे पहले तो ये हमारे खून के अंदर जो थक्का बनाने की जो प्रोपर्टीज है जो क्वालिटी है उसको नुट्रिलाइज करने के लिए ऐसा एक रसायन छोड़ती है जिससे हमारे खून का थक्का नहीं जमता और दूसरा ये एक नेचुरल पेन किलर छोड़ती है किस पशू में किकी शरीर में यदी जोउक लगती है तो जोउक लगते वे उसको एसास नहीं होता क्यों कि वह सुन करने वाला रसायन साथ-साथ छोड़ती है ताकि वह इत्मिनान से खून को पी सके और उसके बाद व्यक्ति को पता लगे क्योंकि व्यक्ति को तुरंट tumor काटन जिनके स्किन के अंदर जो भेंकर कोई दूसरी समस्या है उन सब को ये जोंग ठीक करने का काम करती है यह आप देख रहे हैं जोंग कैसे लगाई जाती है आप आज पतंजली वेलनेस में है पतंजली वेलनेस परम पुझा स्वामी जी पुझा अचारे जी के मारक दर्शन में पूरी दुनिया को स्वस्थ बनाने का एक अभियान है सुबह सुबह योग को आप पुझा स्वामी जी के मारक दर्शन में इंडिया टीवी पर आस्था टीवी पर लगातार देखते हैं आपके आसपास भी यदि कोई गंभीर वेक्ती है तो आप उसको योग करने के लिए प्रेडित करें और किसी को गंभीर विमारी है तो वेक्ती पतंजली वेलनेस में आकर इसका लाव ले सकता है देखे डाइबिटीज वानों को एक समस्य होती है उनके टिश्यूज डेड हो जाते हैं यह जोंक के वल खून नहीं पीती जो डेड टिश्यूज है उनको भी देखी और जोंक ची कित्सा में सावधाने भी जरूर रखें